Hello everyone, my name is Praveen Chaudhary, I am a company secretary and by profession I am a faculty of corporate restructuring. Corporate restructuring आपके CS professional के new slivers के यहाब से पहले कुरुप का subject है, जो के पुरे 100 मार्क के लिए आता है. Directly अगर मैं पहले चेप्र में मुव करूं, question is what do you mean by corporate restructuring? तो सब corporate restructuring करने का मतलब होता है, आपकी company को rebuild करना, या आपकी जो company होती है, उसके structure को change कर देना. क्यों करना है सर्थ? अरे simple सी बात है कि आज के date में अगर आप देखने जाएंगे, तो market के अंदर इतना ज़ादा competition हो चुका है, because of the globalization, because of the liberalization, because of the privatization, कि इस particular competitive market में आप survive करें, क्या करें? तो इसके लिए आपके लिए ज़रूरी है कि आप अपनी company में changes लाते रहें, internally और externally, वरना आपका competitive advantage तो छोड़िये, survive करना भी आपके लिए क्या हो जाएगा? मुश्किल हो जाएगा, ठीक है? तो corporate restructuring का मतलब होता है क्या करना? to give a new structure to a company, आपकी जो company है, उसके structure को totally change कर देना, इसे भी आप क्या कहेंगे? corporate restructuring करना, या फिर rebuild करना, आपकी जो company है, उसको आपने वापस से reconstruct किया, rebuild किया, या फिर rearrange करना, right? किस चीज़ को? company के business को, ये company के business strategy को, बराबर क्यों करना चाहते है sir? objective क्या है? objective क्या होगा? to obtain core competency, हम चाहते हैं कि हमारी जो company है, वो company किसी एक particular चीज़ के लिए, किसी एक particular चीज़ के लिए fully muscle, एक ही चीज़ पर focus, हम एक ही काम करेंगे, अच्छे से करेंगे, एक ही चीज़ में नाम होना चाहिए, जो कि हमारा core activity रहेगा, लेकिन उसमें हमारा जो competence है, वो एकदम best होना चाहिए, उसमें किसी भी type का कोई problem नहीं होना चाहिए, क्या करना चाहिए उसके लिए, एक काम करो, हर जगह पे, जितने भी बाकी companies हैं, जो की छोटी मोटी companies हैं, उन companies को आप क्या कर लेजिए, acquire कर लेजिए, जो आपके ही जैसा business करती है, corporate restructuring कर दिया, और वो करने के वैसे क्या आप शायद core competency को achieve कर सके, for example, mental steel, बढ़ागर हर रोज की सनके से दूसरी company साथ में आप क्या करते हैं, merge करते हैं, कौन सी company, ऐसी ही company जो steel में काम करती हो, ताकि आप अपने आपको geographically expand कर सके, clear, चलिए, पहला reason, दूसरा, operational synergy हासिल करने के लिए, क्या करने के लिए, operational synergy, हमने क पहसो, एक से भले दो, दो से भले चार, चार से भले च्छे, जो काम एक इकलौता इंसान नहीं कर पाता, वो सारे के सारे लोग मिलके अच्छे से कर सकते हैं, बच्पन में को कहानी बताई थी, एक बुड़ा बाग था, जो अपने चार बेटों को बलाता है, और कहता है कि अकेले अकेले लक्री तोड़ो, एक एक लक्री तोड़ो, तोड़ देते हैं, लेकिन जब बंच उनको दिया जाता है तो नहीं तोड़ पाते हैं, तो यहाँ पे वही चीज है कि अगर मान लिजिए कोई एक पड़ल कंपनी है, वो एक बिसनस कर रही है, और वैसा ही बिसनस आपको मिलती, आपको एक दूसरे का benefit मिलता, clear, दिन उसके बाद में next point is, efficient allocation of managerial capabilities, so हर किसी इनसान की अपनी capabilities होती है, right, हो सकता है कि मेरी company के पास में कुछ ऐसे लोग हो, जिनकी अलग capabilities है, हो सकता है कि सामने वाली company के पास में कुछ ऐसे लोग हो, जिनकी अलग capabilities है, अगर ये दूनों company आपस में मर्ज हो जाएं, तो आपका best और हमारा best जब दूनों आपस में मिलेंगे, तो उससे जो आपका output आएगा, वो output आपका best output क्या लाएगा, clear, then उसके बाद में next resort, risk reduction, अब ये एक बात confirm है कि अगर मान लेजे, आप कोई भी business शुरू करते हैं, और अग कल को वो business बंद हो गया, अगर कल को वो काम आप नहीं कर पाए, तो ऐसे केस में नुकसान किसका, आपका, कितने का, जितना भी लगा, 10 लाग का हुआ तो पुरा आपका, करोड का हुआ तो पुरा आपका, लेकिन अगर आपने reconstruction किया और किसी और से merge कर लिया, मान लीजे, अ यह बहुत ही important point है, economies of scale, benefit of the large production, अगर आप यहाँ पे थोड़ा सा जान दे, तो एक इंसान अलग काम कर रहा है, एक इंसान अलग काम कर रहा है, दोनों अलग काम कर रहे है, because of that reason उस इंसान को अपना अलग expense bear करना पड़ता है, यह इंसान को अपना अलग expense bear करना पड़ता है अगर दोनों लोग आपस में merger कर ले, तो ऐसे case में possible है कि क्या हो सकता है, आपको large production का benefit मल सकता है, आपका जो cost है, कोई भी चीज़ को produce करने का, वो क्या हो सकता है, कम हो सकता है, example हम लेके चलते हैं, for example मान लीजिए, मैं बढ़ाता हूँ, मान लीजिए मैं एक अलग academy मैं ब Mr. X कोई भी पढ़ाते हैं, अलग academy में वो पढ़ाते हैं, या अलग से academy चला के पढ़ाते हैं, उनका expense अलग होता होगा, अब अगर मैं यहां बात करो तो मुझे भी rent पे करना पड़ेगा, मान लीजिए कि मुझे 10,000 का rent पे करना पड़ता है, सामने वाले बंदे को भी rent प बच्चों को नीचे ना बैटना पड़े, मान लीजिए 5,000 रुपे का furniture का खर्चा में लगता है, वहीं पे सामने वाले बंदे को भी furniture लाना पड़ेगा, उसको भी 5,000 का expense बेर करना पड़ता है, in the same way मुझे notes का expense जो रहेगा वो बेर करना पड़ेगा, मान लीजिए again 5,000 सामने वाले को भी notes का expense जो है वो बेर करना पड़ेगा, again मान लीजिए 5,000 रुपीस का, अगर आप यहाँ पे बात करें, expenses 10,000, 20,000 रुपीस मेरे लगने वाले हैं, और 20,000 रुपीस सामने वाले करने वाले हैं, अब अगर मान लीजिए हम दोनों कभी मिलते हैं, और बात हो due diligence, as well as मैं company law पढ़ाता हूँ, अच्छा, अगर हम दोनों आपस में मर्ज हो जाएं, क्योंकि सिल्बसी बात है, मैं दिनबर classes नहीं ले सकता है, मेरे जो classes हैं, जिसके लिए मैं rent पे कर रहा हूँ, 10,000 रुपीस पर मन के हिसाब से, दिनबर खाली पढ़े होंगे, मैं एक ग पाएगा, बड़ावर 10 गंडा पढ़ा लिया, बागी टाइम पे क्या है, classes खाली पुड़ी, यानि कि 10,000 रुपे जहां पे आपने एक चीज के लिए लगाए हैं, क्या आप उसको अच्छे से यूज कर पा रहे हैं, answer is no, एक काम करते हैं, क्या मर्ज हो जाते हैं, क्या हो अलग पढ़ाया तो, अगर हम दोनों मर्ज हो के पढ़ाते हैं, तो मान लीजे, इनको extra rate पे करना नहीं पढ़ेगा, आपके 10,000 रुपे की यहां पे क्या हो गई, savings हो, वहीं पे, अगर मैं यहां पे furniture की बात करूँ, sir, अलग से furniture लाने की क्या जरूत है, जब already हमारे पास म तो आपको furniture लाने की जरूत नहीं होगी, OLX पे बेच देंगे, और तीसरा, notes, 5000 रुपे का आपका खर्चा अलग लग रहा था, 5000 रुपे का मेरा खर्चा अलग लग रहा था, अगर मान लीजिए, हम दोनों मिल के काम करते हैं, माना की notes का खर्चा हमें लगने वाला है, लेक लेकिन उतना ना बढ़े, जितना की individually बढ़ रहा था, ठीक है, तो मेरा जो expense है, वो शायद यहाँ पे 7,000 का हो जाए, बरावर, 8 का लगा लो, 10 का लगा लीजिए, बरावर, इतना करने के बाद में भी जो expense है, it will be maximum 25,000 रुपे, कहा 40,000 रुपे हम अलग अलग से पे कर रह थे, profit जो भी मिल रहा होगा, उनका business अलग, हमारा business अलग, profit जो भी मिल रहा होगा, यह सारा का सार आपका क्या रहेगा, अलग रहेगा, got it, तो 40,000 रुपे जो आपको मिल रहे थे, वहीं आप 25,000 रुपे में अपना काम चला सकते हैं, ठीक है, चलिए, next point is, to achieve economies of scale, next is to deploy the surplus cash of one business to another business, आपके पास में कोई एक ऐसा business होगा, जिसमें कि आपके पास में काफी पैसा earn हो चुका है, और वो business के अंदर और ग्रोथ होने का कोई potential नहीं है, ऐसे case में आप अपने cash को, आप अपने extra cash को किसे दूसरे business में क्या कर सकते हैं, deploy कर सकते हैं, तो उसकी बाद में, advantages को combine करना है, सामने वाले का कोई advantage होगा, अगर वो मेरे साथ में मिल जाए, तो मैं आगे बढ़ जाओगा, सामने वाले कोई disadvantage होगा, या फिर मेरा कोई disadvantage होगा, जो की यहां पर eliminate किया जा सकता है, अगर वो मेरे से मर चु जाए, तो, हमारा objective यहां पर क्या है, to eliminate disadvantages and to combine the advantages, next to To enhance the competitive advantage, आप अपने competitive advantage को क्या करना चाहते हैं, enhance करना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं, So, यह हमारे इतने points रहेंगे, जिन के लिए हम क्या करना चाहते हैं, corporate restructuring, अगर आप यह सब objectives को achieve करना चाहते हैं, आपको corporate researching करना पड़ेगा, चलिए, आगे बात करते हैं, Sir, जो corporate restructuring है, it is a part of growth, किसका पाट है, growth का पाट है, growth दो type की होती है, एक आपकी होती है, जिसे आप कहते है, organic growth, कौन से growth, organic growth, natural growth, जो अपने आप हो रहा है, इसके लिए आपको अलग से महनत नहीं करना पड़ रहा है, normal चीज है, as for example, आप इंसान है, पैदा हुए है, आपके height बड़ेगी, normal है, कुछ करना नहीं पड़ेगा, बिना complaint PAP आपके height naturally बढ़ रही है, organic growth, same ऐसे ही company आपने बना दी, company दीरे दीरे बढ़ेगी, बरावर है, काम होते रहेगा, होते रहेगा, होते रहेगा, कुछ भी extraordinary आपने नहीं किया, और गनिक है, natural चीज़े हो रही है, क्या बोलेंगे, organic growth strategy, ठीक है, इसमें आपकी जो company रहेगी, उसमें internal changes करते हैं, क्या करते हैं, internal changes करते हैं, लेकिन आपकी जो corporate entity है न वो lose नहीं होगी, क्या नहीं होगा, आपकी जो corporate entity है वो lose नहीं होगी, वो आपकी बनी रहेगी, ठीक है, for example, capital reconstruction कर देना या फिर business reconstruction कर देना, ये किसका पार्ट रहेगा, organic growth का पार्ट रहेगा, वहीं पे दूसरी बात, inorganic growth, which growth, in or unnatural, एसी growth जो normally नहीं होती है, अपने आप से होने वाली नहीं है, regular process की चीज़ नहीं है, आपको अगर एक particular predetermined objective को अचीव करना है, आपको अपने company में, inorganic, unnatural तरीके से changes करने पड़ेंगे, in the same way, मेरे आप से कहा, normally आपकी height बढ़ेगी, कितनी बढ़ेगी, 6 foot के उपर चाहिए, आपको पड़ेंगे, complain पिना पड़ेगा, सल्मान गान जैसे body बनानी है, gym जाना पड़ेगा, supplements यूज़ करने पड़ेगे, यह क्या है, क्या यह organic है, नहीं, inorganic है, in the same way, अगर कोई company चाहती है, कि वो पूरे world में number one company कहला है, एक particular product के लिए, आपको क्या करना पड़ेगा, इंorganic तरीके से, या तो किसी दूसरी company को खाना पड़ेगा, या तो किसी से merge करना पड़ेगा, या किसी दूसरी से amalgamate करना पड़ेगा, या फिर अपनी किसी ऐसे पार्ट को, जो कि आपको ज़ाधा profit नहीं provide कर रहा हогगा, उसे आपको अलग करना पड़ेगा, अपने से इसे क्या कहेंगे Inorganic Growth Strategy External Changes होने वाले सर जी कौनसे changes External वाले changes Company के अंदर कोई change नहीं External हो रहा है आप किसे से Merger कर रहे है दुनिया को पता लग जाएगा वाईसा Merger की News आ गई है आप किसी को Amalgamate करने की बात कर रहे है किसी को Take Over करने की बात कर रहे है Inorganic है अच्छा दूसरी बात Inorganic Growth में आपकी Company की जो Entity है वो change हो सकती है Maximum cases में होई जाएगी Right For example, Merger किया A Limited, B Limited में जाके Merger हो रही है Sir, A Limited का existence खतम हो सकता है B Limited और बड़ी बन जाएगी उसका MOA change हो जाएगा Right, यह सब चीज़े हो सकती है In case of what Inorganic Growth Strategy Exam में आपको 2 माक से लेके 5 माक तक का question आ सकता है What is the difference between organic growth and inorganic growth अब कई बड़ सवाल आता है कि Sir, अगर ऐसे differentiation पूछा जाए तो हमें paragraph में लिखना चाहिए या हमें T format बना के bifurket करके लिखना चाहिए Answer is अगर आपको exact differences पता है तो better होगा कि आप T diagram मरें और उसमें बता है पहला point यह, पहला point यह दूसरा point यह, दूसरा point यह तीसरा point यह, तीसरा point यह लेकिन अगर ऐसा है कि आपको exactly नहीं आता है कि क्या चीज़ है या फिर उतना elaborate आप नहीं कर पाएंगे बेटर होगा कि आप क्या करें paragraph formative चलिए, तो अगर आपको exam में क्षिन आता है कि organic और inorganic में difference क्या है आप बताएंगे organic natural inorganic unnatural organic internal changes inorganic external changes, organic corporate entity of the company may change, no may not change, inorganic corporate entity of the company may change example यहाँ पर example क्या क्या आएंगे capital और business reconstruction करना और यहाँ पर example क्या आएगा merger करना, amalgamation करना, takeover करना etc, etc अगर देखा जाए, तो आपका जो corporate restructuring है वो mainly inorganic growth strategy का part है clear यहाँ तक होता है growth तक next point is types of corporate restructuring important important from the exam point of view as well क्योंकि इन्हीं types के ऊपर आपका पूरा का पूरा corporate restructuring based है यहाँ से समझ में नहीं आया तो आगे भी कुछ समझ में नहीं आएगा clear first is merger merger करना clear एक company दूसरे के साथ जाके merge कर लेती है simple से चीज़े इसे आप कहते हैं क्या करना merger करना right अगर आप यहाँ पर लीगल सेंस में बात कर रहे हैं तो आपको मैं बता दूँ कि companies act 1956 में कहीं पर भी merger की official definition नहीं दी गई है clear एक general term जो है वो यूस किया गया है जिसमें कहा गया है merger is a fusion merger is a fusion of two or more companies so that the assets and the liabilities of both company comes under the ambit of one company and the shareholders of both the companies get the shares of one company clear अगर इसको हम diagram से देखना चाहें तो हम बोल सकते हैं कि जैसे मान लीजे for example एक company है नाम है A-Limited एक company है नाम है B-Limited clear दो आपकी यहां पर अलग-लग companies है यह जो company रहेगी अगर मान लीजे यह company इस company में जाके merge हो रही है A-Limited A-Limited B-Limited में जाके अगर merge हो रही है जो company merge हो रही है इसे नाम देंगे merging company which company merging टिंग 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 कभी-कभी इसको हम merging कह देते हैं कभी-कभी इसको हम merged कह देते हैं right merging E-R-G आप लगा लेंगे ED बना लगा दिया most company चलिए So A-Limited यानि कि यह वाली company अपने assets and liabilities transfer कर दी किसके पास में B के पास में A-Limited के assets and liabilities transfer हो जाएंगे B-Limited के पास में और A-Limited के जो share holders हैं उन सारे share holders को B-Limited के क्या मिल जाएंगे shares मिल जाएंगे and merger हो जाने के बाद में आपका जो A-Limited है उसका existence खतम हो जाएगा इससे क्या नाम देंगे merger समझ मैं हमने क्या कहा merger एक journal term है जिसमें बोला गया है कि दो companies का fusion create होता है या दो companies आपस में blend हो जाती है कि इस तरीके से कि दोनों के assets एक ही company के नीचे दोनों के assets एक ही company के नीचे दोनों की liabilities एक ही company के नीचे और एक ही company के ambit में और दोनों companies जो share holders रहेंगे वो इस ही company के shareholders बन जाएंगे परावर अब एक तो ये तरीका हो गया जिसमें कि हमने बताया मर्जर होता है या फिर ऐसा भी हो सकता है कि मान लीजिये एक कमपनी है नाम है A Limited दूसरी कमपनी है नाम है B Limited ये दोनों की दोनों कमपनीज आपस में मर्ज हो जाती है और एक नई कमपनी बनाएंगी इधर विद अग्जिस्टिंग नेम A B Limited और विद अन्यू नेम में भी C Limited बराबर यहां पे A Limited मर्जिंग कमपनी B Limited मर्जिंग कमपनी इंपोर्टन यहां पे भी एक्जाम में गलतिया होती है हमने कहा अगर एक कमपनी दूसरे में मर्ज हो रही है उसे नाम दिया मर्जिंग कमपनी मर्ज हो रही है यहां पे पे तो वही हो रहा है यह दो कमपनी है जो एक्जिस्टेंस में है और एक नई कमपनी यहां पे आने वाली है विद न्यू नेम बेभी A B Limited और मेभी विद C Limited यह दोनो कमपनी जो रहेंगी यह आपकी मर्जिंग कमपनी कहलाएंगे और जिस कमपनी में जा के वो मर्ज हो रही हो क्या कहलाएंगी Merged कमपनी Is बिस बिस जो प्रेında ने आखे पढ़ेंगे next point is Amalgamation what is the next point Amalgamation again same thing हमने कह मर्जर Companies Act में कहीं पे भी define किया हुआ नहीं है In the same way Amalgamation Companies Act में कहीं पे भी define किया हुआ नहीं है अगर मैं practical life की बात करूँ तो आपका जो term merger है and आपका जो term amalgamation है both are used interchangeably Newspaper में आप देखेंगे कभी आया है कि ये company उससे merge हो गई दुबारक अभी आया है कि ये company उसमें amalgamate हो गई बात एक ही है amalgamate हो गई merge हो गई अब अगर exam point of view से मुझे लिखना हो तो दोनों में differentiate क्या आएगा sir exam में question पुछा गया है what do you mean by merger and what do you mean by amalgamation what is the difference between both of them अग book में हमने पढ़ा notes में हमने पढ़ा module में हमने पढ़ा दिया गया है कि merger करने का मतलब होता है fusion create करना या बस में ऐसे blend होना कि दो companies के assets एक ही company के ambit में आ चाते है amalgamation is a legal process in which assets of one company comes under the ambit of another company अरे पहले भी तो यह हुआ था पहले भी भी हुआ था अभी भी भी हो रहा है फरक क्या है सुनेंगे सुर्ण यहां पे word use क्या गया है merger merger में आपने बुला fusion create हो रहा है journal term है कौन सा term है journal term है अगर मैं बोलूं merger करने का मतलब होता है शादी करना क्या करना arrange marriage बराबर शादी करना सुर्ण शादी कर ली कैसे करी कैसे भी करी शादी कर ली हो सकता है कि आपने साथ फिरे लिये हो शादी हो गई हो गई है हो सकता है कि आपने मुस्लिम रिवाज के हिसाब से आपने मुला कबूल है कबूल है कबूल है शादी हो गई है मेभी आप चोर्च में जाके क्रिश्चन के रिवाज के साप से शादी कर क्या है शादी हो गई और मेभी हो सकता है सारे रिति रिवाजों को साइड में रखके भाग के शादी कर ले शादी हो गई वई बरावर है इसे क्या कहेंगे मर्जर करना जोनल टाम है मर्जर करना दो क process, legal process, amalgamation is a legal process by which one company is absorbed by the another company, one company is absorbed by another company and the assets and liabilities of this company comes under ambit of this company and shareholders of that company will also become the shareholders of this company, clear it, क्या नाम दिया, amalgamation, same था, जैसा मर्जर बोला, वही चिस क्या है, amalgamation, फरक कैसे देखेंगे यहाँ प्याँ, मर्जर शादी करना, कैसे करी, बगवान जाने, कर ली बस, amalgamation, शादी करना, कैसे करी, सर, लौ के हिसाब से करी, हिंदू था, साथ फेरे लिए, शादी कर ली, amalgamation, मुसलिन था, कबूल है, कबूल है, कबूल है, कबूल है, कहा, मर्जर में जाके, शादी कर ली, क्रिश्चन था, चोच में गया, शादी हो गई, बड़ार, प्रोसेस करके, as a case में भी, शादी हो गई, सिख था, गुर्दवारे में जाके, शादी कर ली, जैसे में रित्रिवाज होते हैं, उसके हिसाब से, लौ के हिसाब से, amalgamation कहलाएगा, क्या कहलाएगा, amalgamation कहलाएगा, यह point clear हुआ, अब फोड़ा सा यहाँ पर आप फोकस करेंगे, कुछ चीजों के उपर, हमने कहा, sir, company है, a limited, कौनसी company है, a limited, दूसरी company है, जिसका नाम है, b limited, यह दो companies यहाँ पर है, हमने कहा कि, अगर आप merger के sense में बात कर रहे हैं, इसका नाम होगा, margin company, कौनसी company, margin, जिं, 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 ing, ing, margin company, ठीक है, जो company मर्ज हो रही है, लड़की वाले margin कहलाएंगे, जिस company में जाके मर्ज हुए है, जिदके यहाँ रहने वाली है, उसे merged company कहेंगे, कौनसी? merged company, clear? यही बात अगर मैं amalgamation के point of view से बोलूँ, तो जिस company का यहाँ पे merger हो रहा है, यानि कि जो company के assets, liberties, transfer होने वाले हैं, is called as amalgamating company, कौनसी company? amalgamating, same thing, जो company अपने assets transfer करेगी, उसे हमने merging या amalgamating company कहा है, ठीक है, और जहाँ पे जाके ये assets transfer होंगे, और जो company last में existence में रहेगी, उसे आप कहते हैं, amalgamated company, id, merged, ed, amalgamated, ed, sir, ये company जो अंत तक जिन्दा रहती है, उसे कहते हैं, ed, merged, amalgamated, clear है, और जो company merger होने के बाद में, अपना अर्स्तितव खोदे, dissolve हो जाए, उसे नाम क्या देंगे, merging company, समझ मैं है, merging या फिर amalgamating company, and from the another point of view, आपने कहा कि ये company अपने assets and liabilities को transfer करेगी, कहाँ पे, be limited के पास, ठीक है, तो from that point of view, this company can also be called as transferer company, कौन से company, transferer company, and जिसके पास में assets जाते हैं, याद होगा, I think, Indian Stamp Act, जो बंदा अपने assets को transfer करता है, transferer कहलाता है, क्या कहलाता है, transferer, और जिसके पास में assets जाते हैं, वो क्या कहलाएगा, transferring, same वोई चीज़ है, A limited अपने assets and liabilities, rights and liabilities को transfer कर रहा है, transferer कहलाएगा, B limited के पास में liabilities जा रही है, assets जा रहे हैं, क्या कहलाएगा, transferee कहलाएगा, यहाँ पे, this company is called as transferee company, message language यहाँ पे यूज की गई है, transferer, transferee company, exam में आप ऐसा नहीं करेंगे, तिये रहे, it is just for I am saying, done, तो I hope this point is clear, the term merger and amalgamation, in detail we will discuss in chapter number two, which is specifically for merger and amalgamation, only, come to the next point, after merger and amalgamation, next thing is take over, thing is what, take over, so the term take over, is also not defined in the company's act, 1956, merger define क्या हुआ नहीं है, amalgamation define क्या हुआ नहीं है, journal meaning उनके लियो है, सेम इसी तरीके से take over को भी define किया हुआ नहीं है, just उसका जो journal meaning है, वो आपने वहाँ पे use किया हुआ है, क्या कहा गया है, सेर, take over करने का मतलब होता है, कि अगर कोई एक particular person, अगर, कोई एक particular person, called as acquirer, called as what, acquirer, or any person acting in concert, any other person, any person or a company called as acquirer, either himself, खुद से, or through person acting in concert, or whatever, दोस्द भाई, जो भी रहे का, target company के अंदर, acquisition कर लेता है, किस चीज़ का, voting rights का, किसका, voting rights का, या फिर, control in the management of the target company, इसे हम क्या नाम देंगे, take over करना, getting the point, अगर proper technical words बापन बात करें, simple सी बात है, when an acquirer, either himself, or through person acting in concert, acquires voting rights, or control in the management of the target company, is called as what, take over, if you are requiring the voting rights in the target company, it will be called as what, direct take over, if you acquire control in the management of the company, ये क्या कहला हैगा, indirect तरीके से, अठे बाई या देखा जाए, तो company के owner आप नहीं हो, क्योंकि company के shares आपके पास नहीं आएंगे, लेकिन company का management पूरा आपके आथ में, directly owner कोई और होगा, indirectly कोँ है, हम ही चाहे, करता खरता, बराबरे, ऐसा अगर रहा, उससे आप नाम जाएंगे क्या, take over, take over के बारे में, detail में हम पढ़ेंगे, अगले से अगले chapter में, take over के लिए specific आपके यह chapter दिया गया है, इसी subject में, आगे, next point is, slum seal, slum seal, बच्पन से पढ़ते आ रहे हैं, एक particular company होगी, उसको आप एक lump sum consideration के लिए, किसे और को बेच देते हैं, lump sum consideration के लिए, determined consideration के हिसाब से आप किसे और को बेच देते हैं, उसे नाम क्या दिया, slum seal, slum seal पढ़ने के पहले, I will say, कि हम de-merger के बारे में बात करते हैं, क्योंकि, term merger, term amalgamation, और इसके बाद आने वाला है reverse merger, ये interchangeably use होते हैं, बराबर, सबका मतलब एक ही है, सबका मतलब एक ही है, सेम ऐसे ही, जो आपका de-merger है, और आपका जो slum seal है, दोनों लगबग सेम चीज़ें हैं, slight सा एक difference आपका रहेगा, वो क्या difference है, उसके बारे में हम यहाँ पे देख लेते हैं, clear, चलिए, बात करते हैं इस चीज़ के बारे में, डी-merger के बारे में, इसके बारे में, डी-merger, अगर हम डी-merger के बारे में बात करें, मान के चलते हैं, कि there is a company, नाम is वीडियो काउन company, again, इस कहानी की सभी पात्रों गटना एक आपनिक है, जिसका किसी भी व्यक्ति, वस्तू या स्थान से, कोई संबन्द नहीं है, इसमें मत्र एक सयोग कहा जाएगा, clear, तो जो चीज़े यहां example लिए जा रहे हैं, actual में ऐसी हुई होँगी, ऐसा जरूरी नहीं है, चलिए, मान के चलते हैं, that is a company, called as a video con company, अब video con जो company है, उसके ambit में बहुत सारे काम है, दुनिया बर की और छोड़ी चोड़ी उसकी group companies होँगी, दुनिया बर की उसके चोड़ी बिसनस होँगे, for example एक है फ्रिज बनाना, एक है एसी बनाना, बरावर, एक है मान लिजिए TV बनाना, और एक है मोबाइल बनाना, clear, company ने जब अपना काम शुरू किया था, टीवी बनाने से, एसी बनाने से, वाशिंग मशिन बनाने से, इन सब चीजों से चालू किया था, लेकिन जैसे जैसे, मोबाइल के मार्केट में, revolution आया, जैसे जैसे मोबाइल के मार्केट में, boom आया, video company ने सोचा कि हम electronic मार्केट में हैं, तो क्यों ना हम ये वाला काम करना भी शुरू कर दें, बरावर, मोबाइल बनाना शुरू कर दिया, now the point is कि मोबाइल बना रहे थे, एक साल हो गया, दो साल हो गये, तीन साल हो गये, चार साल हो गये, मार्केट में मोबाइल लेके भी आये, लेकिन इतना कुछ, growth नहीं मिल पाया, बरावर, growth नहीं मिल पाया, कोई टिंचन नि, लेकिन हमारे जो assets हैं, जिनको अगर हम बाकी जगों पे employ करते, तो शायद profit अच्छा खासा था, वही assets हमारे mobile division में लगे होने की वज़ए से, उनका optimum utilization नहीं हो पा रहा, I am talking about one of the reason, demerger करने के और भी reason हो सकते हैं, I am talking about one of the reason, तो ऐसे case में आपने क्या सोचा, कि आपका जो ये mobile division है, क्या है, division, ये चीज़े important है, में आके layman language में नहीं लिख सकते, आपको वहाँ चीज़ों को एकदम clearly specify करना पड़ेगा, कि कौन सी चीज़ का मतलब क्या है, हमने कहा, demerger company अपने किसी division को, this is a division, बरावर है, या फिर किसी department को, या फिर किसी undertaking को, किसको, वापस से, demerger company, अपने किसी division को, department को, या undertaking को, अपने से अलग कर देती है, क्या करती है, अलग कर देती है, और एक नई company बनाती है, मैं भी मान लीजिए, नाम रहेगा, इसका, video mob limited, क्या नाम रहेगा, video mob limited, तो हमने कहा कि, यहाँ पे जो आपका यह division है, अलग करके, एक नई company बनाने की बात करते हैं, या फिर, किसी existing company में, इस division, इस department, या फिर इस undertaking को, represent करने वाले जो assets हैं, और जो liabilities हैं, उन liabilities को, आप यहाँ पे transfer कर देते हैं, ताकि, यह जो एक company रहेगी, यह सिर्फ और सिर्फ mobile division पे ही focus करें, माना की हम market में नए हैं, माना की mobile division हमारा अभी इतना अच्छा नहीं बन पाया है, लेकिन, अगर उसी business पे focus किया जाए, तो possible है कि आप अगले कुछ सालों में, शायद extraordinary कर दें, तो हमने क्या कहा, कि आपका, जो mobile division है, इस mobile division को आप convert कर देते हैं, into another company, which is either existing company, और a new company, clear है, जिस company में इसको transfer किया जाता है, उसे आप नाम देते हैं, resulting company, यह terms important है, exam point of view से, इसे आप कहते हैं, resulting company, कौन सी company, resulting company, और वहीं पर अगर आप बात करते हैं, इस पड़ल चीज़ के बारे में, इसे आप नाम देंगे, demersed company, जिसका part अलग हो रहा है, demersed company, और जिसमें जाके वो मिल रहा है, resulting company, बरावर, गलती, silly mistakes, कुछ लोग इसे बताते हैं, कि यह demersed company है, undertaking को, गलत है, this is wrong, demersed company, मतलब पूरी की पूरी वीडियो कौन company, जिसने अपने part को अपने से demerge किया, अपने से अलग किया, demersed company, resulting company, जिस company में जाके, whether existing or a new company, जिस company में जाके, आपका part merge हो रहा होगा, उसे आप नाम देंगे, resulting company, clear, slum sale से कैसे related है ये चीज, simple, सुनेंगे, हमने कहा, जो ये department है, जो ये undertaking है, ये potential है, हम इसको अपने से अलग नहीं करना चाहते, हम चाहते हैं कि हम उसी काम पर focus करें, तो इसलिए हमने इसको अपने से अलग कर दिया, हमारी already एक जो basket थी, उसमें से निकाल के अलग रख दिया, लेकिन है अभी भी मेरी पास, नाम क्या रखा पने, वीडियो मॉब लिमिटर, है अभी भी हमारे ही पास, ठीक है, तो इसे आप नाम क्या दिये, डी मर्जर, अपने एक पार्ट को अपने से अलग कर दिया, जो की अभी थोड़ा सा खराब था, लेकिन कुछ दिनों के बाद शायद अच्छा बो जाए, बराबर नाम मेरे इनराची, वीडियो मॉब लिमिटर, लेकिन वहीं पे स्लम सेल, सर हमें पता है कि हमारे जो ये डिपार्टमेंट है, हमारे जो ये अंडर्टेकिंग है, हमारे जो ये डिविजन है, ये लॉंग टर्म में अच्छा नहीं कर पाएगा, ठीक है, इसको क्या करना पड़ेगा, बेच दूसर, इसको बेच दो, इसका स्लम सेल कर दो, ठीक है, अब स्लम सेल, हमने कहा कि अगर ये undertaking को represent करने वाले assets को बिना individual valuation करे अगर आप ऐसे ही किसी pre-determined lump sum consideration के लिए बेच देते हैं इससे आप नाम देंगे slum sale करना को किसी और को बेचा शायद market में माल लेज़े micromax नाम की कोई company थी जो कि इंडिया की number one growing mobile company कहला रही आज कल वो company already market में ढूण रही है किसी और को acquire करने के बारे में सोच रही है आपने का भी या एक काम कर मेरे पास में assets रखे हुए है mobile बनाने वाले machines रखी हुई है सारी चीज़े setup है अच्छे तरीके से लेके जा घर लेके जा बराबर घर लेके जा बनाओ अच्छे से mobile अपने mobile को आप और अच्छा बनाए क्योंकि हमारे इसाब से हमारे पास जो ये division है ये long term में अच्छा का आप नहीं कर पाएगा और हम हमारे existing काम भी ही focus करना चाहते हैं तो your d merger will be considered as a slum sale जब आप अपने किसी part को अपने से अलग करके कोई resulting company ना बनाएं बलकि अपने पाट को अलग करके किसी तीसरे बंदे को बेच दें for a pre-determined lumsum consideration will be called as what slum sale clear, done let's move to the next topic and that is what reverse merger that is what reverse merger already बोल चुकाँ term merger, term amalgamation and term reverse merger same चीज़े हैं मतलब होता है शादी करना merger करने का मतलब होता है शादी करना legally किया तो amalgamation बोल दिया था लेकिन हमने कहा any merger will be called as reverse merger any merger will be called as reverse merger अगर उल्टी गंगा बह जाये तो जैसा सोचा था वैसा ना हो तो बरावर example हमने कहा सब शादी में नौर्मली ये माना जाता है कि जो financially weak company होती है वो company किसी दूसरे financially healthy company के अंदर जाके क्या हो जाएगी मर्ज हो जाएगी बरावर है यानि कि शादी होई तो confirm है लड़की की शादी होगी लड़के के साथ में लड़की दहेज का सामान लेगी लड़के के यहां जाएगी आज के बाद में लड़की के नाम का सितफ खतम लड़की जानी जाएगी किसके नाम से लड़के के सरनेम से मरजर नाम दिया था बराबर है इसी को आपने लीगल प्रोसेस से किया तो अमल्गमेशन नाम दे दिया बराबर रिवरेपी किस ने सोच्ता था कि अगर लड़का शादी होके लड़की के यहां आ जाए घर जमाई बनके क्या हो गया रेवर्स मरजर शादी होई शादी हुई लेकिन ओवर्टी गंगा बह बुड़के लड़की के यहां आ गया इससे कहेंगे क्या reverse हो जागा अगर मैं company के point of view से बोलू अगर मैं company के point of view से बोलू normally हमने सोचा होगा कि financially weak company financially healthy company में जाके क्या हो जाएगी मर्ज हो जाएगी या फिर कोई private company और unlisted public company किसे listed public company में जाके मर्ज हो जाएगी वहीं पे अगर कोई healthy company weak company में जाके मर्ज हो जाए reverse merger और अगर कोई public listed company किसे private company में या फिर किसी public listed company में जाके मर्ज हो जाएगी उसे क्या कहेंगे reverse merger दो scenario हो सकते हैं एक्जाम में अगर आपको लिखने हैं reverse merger के दो scenario हो सकते हैं पहला financially healthy company is merging with the financially weak company पहले वाले case में यानि कि merger के case में आपने कहा था कि merging company is a financially weak company थोड़ी बहुत ज़रूरी नहीं कि सिखी होगी थोड़ी बहुत weak हो सकती है merged company is financially healthy company यहाँ पे उल्टा बराबर है weak company is merged company and healthy company is merging company clear है is called as what reverse merger क्यों करते हैं सर merger आपने किया समझ में आया core competence achieve करनी है अपने आपको बढ़ाना है बढ़ा करना है सामने वालियों का अपने अंदर merge कर लिया is called as what merge objective समझ माँ रिवर्स merger करने के लिए जो weak company है वो तयार हो जाएगी लेकिन जो healthy company है वो merge होना चाहेगी हाँ किसके लिए X benefits को लेने के लिए किसके लिए X के benefits को लेने के लिए detail में पढ़ेंगे जब reverse merger पर अपन detail में बात करेंगे तब उस चीज़ पर आपन रहेंगे ठीक है आगे बढ़ते हैं next point disinvestment next point is what disinvestment now what do you mean by disinvestment so अगर कोई private sector की company थी उसने अपने आपको đã दिमर्च कर दिया था क्या कर दिया था दिमर्च कर दिया था यनि कि अपने किसी undertaking में से investment निकाल लिया था equity carve out equity को आपने वहां से निकाल लिया था equity carve out वही पर अगर कोई public sector undertaking है पबलिक sector undertaking जाहां पर investment गवर्मेंट का है किसका है गवर्मेंट कौन सी गवर्मेंट सो सेंट्रल या स्टेट या फिर लोकल अथोरिटी उसने वहां पर अल्रडी इंवेस्मेंट किया हुआ था उस पॉब्लिक सेक्टर अंडर्टेकिंग में फॉर दर पर्पलस बेनिफिट ऑफ सोसाइटी फर एक्जमब डबलू सी एल फर एक्जमब एनेफल वगरा वगरा बहुत सारी कंपनीज हैं अब वो कंपनीज लॉस अर्न कर रही है नुकसान पर नुकसान होगा है सिंबल सी बात है गवर्मेंट कंपनीज है बरवर काम के लिए इतने इमानदार इंप्लोईज नहीं मिलते है जितने की होने चाहिए इरोनियो दो लाइफ अगीन अब अगर government companies है जहां पर की investment government ने किया हुआ है कहने का मतलब क्या है की 51% और उसे जादा के shares किस के पास होंगे government के पास होंगे shares government के पास में है government control करती है manage करती है लेकिन company loss में जा रही है company को समझ में आया government को समझ में आया कि अगर इस company का privatization नहीं किया गया क्या नहीं किया गया privatization तो कैसे कि this investment is also called as privatization अगर इस company का privatization नहीं किया गया तो ये company loss कमाती रहेगी और country के जो resources है वो waste हो रहे है बड़ावन बंद कर दो अगर company को हमने बंद कर दिया तो company के employees कहा जाएंगे company के employees कहा जाएंगे इतने सारे employees ठीक है एक काम करता है disinvest कर देते है government ने company में shares acquire किये हुए थे मान लिजिए 51% 60% 70% as the case में भी government ने company में shares acquire किये हुए थे यानि कि पैसा invest किया हुआ था company बोलती है sorry government बोलती है कि वहां से अपने investment को निकाल लो उस company में से अपने investment को निकाल लो यानि कि shares को किसी private entrepreneur को बेच दो और company को privatize कर दो क्या राम देंगे disinvestment आपने अपना investment उस company से क्या कर लिया withdraw कर लिया और company को अपने privatize कर लिया ठीक है the term disinvestment is used specifically for public sector undertaking in this particular scenario यहां पे भी मैं बोल सकता हूँ journal term में disinvestment ही है आपने investment क्या किया बाहर ही तो निकाल ला है बराबर demerge कर दिया यानि कि बाहर निकाल लिया न वहां से पैसा ठीक है same चीज है disinvestment next point joint venture बहुत common word बहुत common word है joint venture किसी भी दूसरे इंसान के साथ में मिलके काम करना शुरू किया is called as what joint venture दो लोगों ने मिलके दो या दो से जादा लोगों ने मिलके एक venture create कर लिया is called as what joint venture बराबर है hero and honda इंडियन कंपनी जापनीज कंपनी दोनों ने मिलके hero honda नाम की कंपनी बनाई क्या है joint venture बराबर joint venture simple term ज्यादा एंफ़साईस करने के उसमें जरूराइब नहीं है next term is franchisee provide करना again a very common and a very simple term for example domino's pizza for example starbucks for example mac d mcdonald for example dunking doughnuts for example costa coffee ये सारी की सारी चीज़ें एक particular manufacturer ने एक particular service provider ने already एक काम करना शुरू किया लेकिन वो हर जगह नहीं जा सकता हर country में नहीं जा सकता हर जगह पर services को अकेले provide नहीं कर सकता क्या कि आप franchisee provide कर दी मुझे particular percentage आप देते रहिए और ये franchisee आप अपने पास में रखिए और चीज़ों को provide कीज़ें clear है? क्या कहलाएगा? Franchising करना common चीज़ है next point is what? strategic alliance next point is what? strategic alliance Sir, what is the difference between the joint venture and strategic alliance? यहाँ पे भी आपने बोला joint venture में आपने कहा था कि दो लोग आपस में मिलके दो या दो से जादा लोग आपस में मिलके एक venture create करने की बात करते हैं is called as joint venture for example hero and honda दोनों मिलके एक venture create करते हैं hero honda joint venture but newspaper में कई पर ऐसा भी लिखा हुआ था कि hero and honda का जो alliance है वो बन गया या तूट गया alliance point same है joint venture is also called as what? alliance बना बना है लेकिन जब आपने term alliance use किया जब आपने term alliance use किया it is more specifically for a company दो companies ने मिलके दो companies ने मिलके एक alliance create किया उसे आप कहते हैं alliance create करना बराबर है यानि कि अगर मैं यहाँ पर बोलना चाहूँ कि आपका joint venture जो है is a wider term joint venture कोई भी दो लोगों ने कोई भी दो legal person दो या दो से ज़ादा उन्होंने कोई भी venture create किया is called as what? joint venture और वहीं पर अगर मैं बात करूँ alliance के बारे में joint venture से थोड़ा से narrower term आपका क्या alliance create करना दो companies ने आपस में alliance कर लिया किसी pre-determined objective को achieve करने के लिए बराबर है और वही चीज वही alliance आपका क्या कहलाएगा strategic alliance which alliance? strategic क्यों? एक word एड़ होगा ना सर कौन सा? strategy बराबर है एक strategy word वहाँ पे add होने की वज़े से आपका जो alliance है जो की दो companies के बीच में बना था उससे नाम दे दिए strategic alliance क्यों? क्योंकि आपने बहुत सोच समझ के बहुत अच्छे तरीके से सोच समझ के किसी company के साथ में merge किया बाकी दुनिया की सारी companies को छोड़ के ताकि आपने जो एक portal objective सोचा था एक जो planning आपने करी थी वो planning के हिसाब से आप अपने objective को efficiently and effectively achieve कर सको इस चीज़ के लिए clear है so this will be called as what strategic alliance अगर difference पूचा जाता है कि what is the difference between the joint venture and the strategic alliance joint venture is a wider term whereas the strategic alliance is a narrower term joint venture कोई भी दो या दो से जादा लोगो के बीच में हो सकता है company or person person or person मलब individual or individual company and company company or partnership firm etc. लेकिन alliance is considered from the point of view of company mainly clear done यहां पे compete होता है हमारा क्या type of corporate restructuring next and the last topic of chapter number one is regulations and regulators लिए एक चीज़तो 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 ची़तो ची़तो है अगर आप corporate restructuring करने की बात कर रहे हैं मतलब कि आप company के structure को change करने की बात कर रहे हैं company के structure को change करने के लिए आपको बहुत सारे regulations को follow करना पड़ सकता है आपको बहुत सारे regulators के पास जाना पड़ सकता है उनसे बात करनी पड़ सकती है उनके पास में petition पाइल करना पड़ सकता है वगरा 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 तो अगर यहां बात की जाए regulations के बारे में कि आपको कौन से regulations को follow करना है and आपको कौन से regulators के पास जाना पड़ेगा तो let's see सबसे पहला Companies Act, सिरी से बात, corporate restructuring तब से बात कर रहे है, company marge होगी, company be marge होगी, company amalgamate होगी, तो Companies Act जो रहेगा वो तापको follow करना पड़ेगा, right? Now, the Companies Act, either 1956 or 2013 as the case may be, 1956 or 2013, Sir, अलग अलग, दोनों ने, दोनों में से कोई एक ने, अलग अलग, as per the Companies Act, 1956, section 391 to 394 is a complete code for the merger and amalgamation, बराबर है, वहीं पे, Companies Act 2013 में, इस चीज़ को define किया गया है, इस चीज़ को relate किया गया है, in section number 230, 2237 में, जो कि अभी तब ICSI के slaybers के हिसाब से notify नहीं हुआ है, क्योंकि उसमें NCLT के formation की बात की गई है, तो जब तक कि वो notify नहीं हो जाता, आपको merger amalgamation के लिए, जो process follow करनी ह that will be as per section number 391 to 394, clear, चलिए, तो Companies Act जो रहेगा, वो आपको follow करना है, अगर आपको Companies Act follow करना पड़े, तो आपको जाना पड़ेगा ROC के पास, Registrar of Companies के पास, for various purpose, Sir merger हो गया, आप प्लीज उसको file कर लिजी अपने documents के अंदर, यह अपर जब मर्जर करना है, company का MOA amend करना था, हमने amend कर लिया, आपके पास में special resolution file करना पड़ सकता है, as the case में भी, तो ROC के पास जाना पड़ सकता है, RD के पास जाना पड़ सकता है, Regional Director के प पास, right, apart from that, regulations में आपको follow करना पड़ेगा, companies, court rules, 1959, the most important point for merger, for amalgamation and for winding up, so अगर आप company को merge या amalgamate करने की बात करते हैं, आपको merger करने के लिए, mainly, approval लेना पड़ेगा, किसका, high court का, किसका परोलेना पड़ेगा, high court का, high court is the sole authority, जो कि आपके merger amalgamation को approve कर सकता है, बराबर, तो अगर आपको high court के पास जाना है, आपको follow करना पड़ेगा, companies, court rules, 1959, किसी इसके लिए, so petition file करना है, या high court का order आएगा, या फिर हमें बाद में जाके, sanction order के लिए, petition file करना पड़ेगा, या फिर chairman की report हमें लेनी पड़ेगी, या फिर shareholders की meeting के लिए, जब notice देना पड़ेगा, या फिर public advertisement देना पड़ेगा, तो forms वगरा, जो सारी चीज़े follow करनी है, जो format हमें follow करना है, वो दिया गया है, companies, court rules, 1959 में, clear है, और उसके इसाब से, authority कौन है, high court, clear, done, तीसरा, income tax act 1961, simple सी बात है, आपने बुला कि आप संसील करने वाले हैं, आप अपनी company को, अपने company के division को, undertaking को, या फिर department को, किसी दूसरी को transfer करने वाले हैं, आपको capital gain हो सकता है, बराबर, अगर capital gain है, income tax authorities आप से बोलेंगे, या tax pay करना है, या नहीं करना है, बाद की बात है, लेकिन income tax act आपको follow करना पड़ेगा, as well as, अगर आप merger amalgamation करने की बात करें, तो executive में अपने पड़ा था, अगर याद हो, section number 72A, अगर आप merger amalgamation कर रहे हैं, तो subject to certain conditions to be fulfilled, आपको amalgamating company के losses को carry forward and set off करने का benefit मिल सकता है, बराबर, तो मिलेगा की नहीं मिलेगा, कहां लिखा, income tax act में लिखा, बराबर, तो income tax act जो रहेगा, उसका knowledge होना चीए, और बात कैसे करनी है, assessing office और any other income tax authority, clear, चलिए, next is competition act 2002, very much important, sir आप दो companies को merge करने की बात कर रहे हैं, example, अगर Tata steel और Mithal steel आपस में मर्ज हो जाए, तो can I say कि हमारे country के domestic market में, जो healthy competition फिलहाल चल रहा है, उसमें appreciable adverse effect पढ़ सकता है, right, तो competition act के हिसाब से आपको बोला गया है कि आप ऐसा कोई combination create नहीं कर सकते, जिससे की market के competition में appreciable adverse effect क्रियेट हो जाए, getting the point, so because of that reason आपको ये confirm करना पड़ेगा कि भाई या combination create कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, अगर कर रहे हो, तो चलो, किस के पास, CCI के पास, बराबर और अगर CCI की बात नहीं मानी या आपको पसंद नहीं आए तो शायद आप cat के पास भी चले जाए, right, next point, Indian stamp act 1899, stamp duty, यहाँ भी stamp duty, यह क्यों पे करना है सो है, सिंपल सी बात है, हमने पहली बोला था, जो company मर्ज हो रही है, उसे transferer company काएंगे, क्योंकि वो अपने assets किसी दूसरे को transfer करने वाला है, बराबर, transfer करने वाला है, as per the Indian stamp act, अगर एक बंदा कोई भी right या liability को instrument के तुरू किसी दूसरे को transfer करता है, तो उसे क्या करना पड़ेगा, stamp duty पे करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, stamp duty पे करना पड़ेगा, ठीक है, तो करना है या नहीं करना है, वो बात की बात है, specific chapter में जाके हम देखेंगे, but for this thing, हमें Indian stamp act को follow करना पड़ेगा, और जाना पड़ेगा, registrar of stamp के पास, सिका एक्ट सिक इंडिस्ट्रियल कंपनी जो कि 1985 में बना था कब बना था 1985 में उसके हिसाब से बोला गया है कि अगर कोई बिमार कंपनी होगी यानि कि सिक कंपनी होगी उस कंपनी को रिवाइव करने के लिए उस कंपनी को रिहाबिलिटेट करने के लिए उस कंपनी को वापस से अपने पैरों पे खड़े करने के लिए हमें दो स्पेशल अथालिडीज की जरूत है आज के बाद अगर कोई कंपनी बिमार होती है तो उस कंपनी क तो refer किया जाएगा to BIFR और AAIFR, BIFR और AAIFR, then surface act, अगर किसी bank ने या फिर किसी financial institution ने लोन दिया होगा, तो ऐसे किसमें आपको क्या follow करना पड़ेगा, surface act, Securization and Reconstruction of the Financial Assets and Enforcement of the Security Interest Act 2002 आपको follow करना पड़ेगा, और उसके हिसाब से अब जा सकते हैं DRT, Debt Recovery Tribunal and DRAT, Debt Recovery Appellate Tribunal के पास, And last but not least, listing agreement आपको follow करना पड़ सकता है, अगर आपकी जो company है, वो listed company रही तो, अगर आपकी company एक listed, public listed company है, तो आपको listing agreement follow करना पड़ेगा, उसके हिसाब से आपको stock exchange और सीधी के जो बाते हैं, वो माननी पड़ेगी, clear, done, यहां पर हमारा complete होता है, first chapter, जिसमें कि हमने सर्फ overview किया, कि corporate restructuring का मतलब क्या होता है, उसमें terms कैसे होते हैं, conditions कैसे होते हैं, in the next chapter, that is the chapter number two, we will see about merger and amalgamation, in detail, thank you.